अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं लेक्चर नंबर 28 जिसमें हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर सेवन जो पेज नंबर 31 में है। सबसे पहले डिवाइड बोला गया है three x cube plus x square plus two x plus five by one plus two x plus x square. तो आप बोलोगे सर जो पहला दिया हुआ है वो पी ऑफ एक्स है, क्या है पी ऑफ एक्स? तो वो आप देखोगे तो डिसेंडिंग ऑर्डर में ही अरेंज किया हुआ है, तो आपको खाली प्रॉपर वे में लिखना है बस। सेकेंड वाला जी ऑफ एक्स जिसको हम बोलेंगे दूसरा पॉलिनोमियल जो है असेंडिंग ऑर्डर में नहीं है, तो हमें अरेंज करना पड़ेगा, जिसमें आपको ध्यान रखना है सबसे पहले बड़ी वैल्यू से, मतलब बड़ी पावर से स्टार्ट करना है, बाद में उससे कम और बाद में उससे कम वाली पावर से कैलकुलेशन करना है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, तो पहला पॉइंट हम लिखते हैं, यहाँ पे हमने लिख दिया। तो उसके बाद हमारा क्या करना है, <clears throat> तो हम लिखते हैं यहाँ थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ स्क्वायर नहीं है क्यूब है, तो यहाँ पे भी क्यूब, बाद में होगा x square plus two x plus five, same way यहाँ पे होगा x square plus two x plus one. जैसे ही ये स्टेप कंप्लीट होगा तो इसके बाद वाले स्टेप में आप क्या लिखोगे, तो आप स्टार्ट करोगे स्टेप वन से। स्टेप वन हमारा क्या है, तो आप बोलोगे सर एक बार यहाँ लिख दो ना वो वाला स्टेप, तो हम लिख देते हैं। तो आप लिखोगे यहाँ P of x, g of x, r of x, q of, ये रिमाइंडर होगा, ये क्वोशेंट होगा। इसके बाद पहला स्टेप होगा P of x upon g of x is equal to, हमें दोनों के पहले टर्म लेने हैं, तो पी ऑफ एक्स की जगह आ जाएगा थ्री एक्स क्यूब और यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे होगा एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे होगा क्या थ्री एक्स आएगा, क्या आएगा थ्री एक्स। तो आप बोलोगे सर थ्री एक्स और मल्टीप्लाई किससे करना है जी एक्स, तो सबसे पहले हम लिख देंगे यहाँ पे थ्री एक्स, थ्री एक्स को मल्टीप्लाई करना है जी एक्स, जी एक्स मतलब ये वाला स्टेप जी एक्स बोला जाएगा, जी ऑफ एक्स, तो यहाँ पे बोला जाएगा x square plus two x plus one, multiply करना स्टार्ट करते होगा तो थ्री एक्स क्यूब, यहाँ पे होगा मल्टीप्लाई करना तो आप बोलोगे सिक्स एक्स स्क्वायर और यहाँ पे होगा आखिर में थ्री एक्स। यहाँ तक आपको क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। जैसे ही होगा स्टेप बाय स्टेप लिखते जाएंगे, three x cube plus six x square plus three x. जैसे ये कंप्लीट होगा तो माइनस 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 तीनों जगह पे माइनस हो जाएगा, तो थ्री एक्स क्यूब कट हो जाएगा। यहाँ पे होगा माइनस फाइव एक्स क्यूब और आखिर में जो होगा माइनस एक्स प्लस फाइव। हमें ये सॉल्व करना है, बस ये दोनों को सॉल्व करके हमने वैल्यू रखी हुई है।
जैसे ये पॉइंट क्लियर होगा उसके बाद आप बोलोगे सर अभी स्टेप टू स्टार्ट करना पड़ेगा, तो हम स्टेप टू स्टार्ट कर रहे हैं। Step two is equal to P of x upon g of x. तो पी ऑफ एक्स आप, तो अभी हम पी ऑफ एक्स की जगह लिखेंगे, क्या लिखेंगे, तो आप बोलोगे सर पी ऑफ एक्स पहला स्टेप है जो फाइव एक्स स्क्वायर है, और यहाँ पे क्या लिखना है एक्स स्क्वायर, कट हो जाएगा एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर तो हो जाएगा माइनस फाइव जो यहाँ पे आप लिखोगे। जैसे ये स्टेप कंप्लीट होता है उसके आगे हम आगे जाएंगे तो आप बोलोगे सर माइनस फाइव को मल्टीप्लाई करना है जी ऑफ एक्स के साथ, तो शुरू करते हैं minus five into g of x की जगह क्या लिखोगे x square plus two x plus one, तो ये मल्टीप्लाई होगा तो minus five x square minus ten x minus five, तो जैसे ये होगा तो ये इसके बाद होगा minus five x square minus ten x minus five. Sign change करेंगे तो साइन चेंज होगी तो यहाँ माइनस है तो होगा प्लस, यहाँ माइनस है तो प्लस, और यहाँ पे भी माइनस है तो प्लस, तो ये तो कट हो जाएगा। इसके साथ आप बोलोगे नाइन एक्स हो जाएगा और यहाँ पे प्लस टेन हो जाएगा। तो आप बोलोगे सर इसके जैसे स्टेप होते हैं तो इसमें लिखना पड़ेगा कि क्वेश्चन कितना है, q of x is equal to three x minus five और r of x is equal to nine x plus ten. इसके साथ हमारा एग्जाम्पल नंबर सेवन कंप्लीट हुआ। अभी हम मिलेंगे लेक्चर नंबर ट्वेंटी एट में। ट्वेंटी एट ख़त्म हुआ है इसलिए ट्वेंटी नाइन में। आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से करें, और कहीं पे भी आपको कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। मिलेंगे नई वीडियो में ट्वेंटी नाइन नंबर की वीडियो में।